हरी भाई मने कहता था के नरदरवे शरुआत्मा बले गुजराती मा बोलो पर भची चरा हिंदी मा बोलो तो साल का गई हाँ पत्रकार मित्रों बोटी संख्या माचे हुए मनु के हुए अन्य काम मा आवे हुए यहाँ थसे के यह प्रसन से मित्रों कोई संगठन सों वर्ष करे अगटना कितनी मोटी शे नहीं तो दस पंदर वर्ष एना बे टुकडा था है बची एना चार टुकडा था है एना बडले एक छत्र नीचे है सो वर्ष तो दी एटले लगवग पाँज पेड़ी यह काम करियो श्याँ अन्य त्याहरे आज सिद्धी प्राप्ता था है अन्य आजे सो मा वर्ष मा प्रवेशी शे द्यारे उन्य आदर पुर्वा के सवने नमन करूशो जे मने सो वर्ष पुर्वे विचार करे होशे विचार में व्यवार मा मुक्के होशे अन्य सो वर्ष दी अगवर्ष अगवर्ष अगवर्ण बच्चे आरोपो थाया आशे गणवर्ष राजी नाराजी थे याशे कोईनू नाम बोलवा मा रही किवाशे दर्थपाडिया तुदी दिशाय वाशे कोईनू मंच पर आपानू नहीं थे वह तो तक लिप पड़ियो गणू थे वह शे अन्या बदूस सहन करी ने समाज माटे गमा अनगमा सहन करी ने जेमणे आकामने निभायू छे एवा सवने आधर पुर्वक बंदन करो चू नमन करो चू अन्यावना सवना पुर्षापने आजा आपड़े याद करी ने में तुर समाजना लोकों मली ने अटला मोटा भव्यत प्रकल्पनों विचार करे आज मुर्णी बाबाची एले पुना मा वैचारीक दारीद्र नथी एनों मने जवर्द सानन छे अने एमा है पुना एम विचार करे कि गुजराती छोक्राओ आवे इमना रेभानी चिन्तात आपड़े करवी पड़े साहिब सलाम चतुन बजारीद्र ने अपड़ा पुना माटे चलोपे का गर्भा गवा माटे कर दिये गयोगुतू थो अपड़ी उने गुजराती जुव मान याँ आवे एमना रेभानी विवस्ता आपरेत्या थाए आप विचारेटलों मोटो छे अने तेथी पुनाना नेत्रुत्त्रेने पड़े अने एक अने अने अनिन्दन दरापो छू अने मने विश्वास चे साहिए लोहिमा विश्वास चे मुझा कि गुजरात करता सार पुना माती समग्रदेश मा अने दुनिया मा जाजा गुजराती समाज प्रवुर्त्य छे एने नवी प्रेर्णा मर्षे नवा उत्साव मर्षे गईवर से गुजरात ने जारे स्वर्णिम जेनती उजवाती हती यह मा पुना मोखरे रहो पन दुनिया ना मुट्टा भगना देश जाए एकाज पन गुजराती परिवार हसे त्या स्वर्णिम जेनती नो अवसर उजवायो अने मजह बीचे गुजराती स्वर्णिम जेनती एकलाली नो थी महाराष्टर ने गुजरात जोडिया भगाई छे नहीं यह पुन अपुन स्वर्णिम जेनती दो अथी सुधाव यह मन क्या बड़ाती पर गुजराते दुनिया भर मा गवरो भैर स्वर्णिम जेनती उजवी अने कहिंक न कहिंक सारू करवानों संकल्प करेो योजना करी अने एने पार पाड़वा माटे नो भरपूर प्रयास करेो अने इस दाता स्यवे । संमान मालूमोने आउसर मायो आपने तहीं के छे कोई यात्रा करी नावे चार दमनी यात्रा करी नावे आपने जवान आउसर नहां मायै प्ड़ यात्रा करीन आवे मतने जो पगे लाग हो तो नी मतली को कि चुँआ नि अगे ला उनम हो तो दान ना करें साह। पड़ू ने ने पगे लाग हो ने पुण्य मतली को है। कि आज़े मनें जिगनेज भायम संद्मान करवान अवसर बढ़ें कि मारी अब निया पहली बुलागा चे तो मैं रूपल ने तादे यहीं बोला भी तो यह मारा गामनी दित्री चे अमारा गामनों जबाई चे तो मों अड़्दू संद्मान करू तो बारे कोजी गाबबा ठपको साब लो पड़े अनि एदिते आज संद्मान नो लावो अनि एमाय कोई संद्मान करे यह संद्मान नो आनंच जुदो हो है पड़ दिक्रीना पीरिया जारे सन्मान करें ने यहनों आनंग जुदो है तहीं वो अनेर अउसरा भाई जिग्रेश ने खुब सुभेश चाओ पाठू छुब प्रगति करें अने आर्थिक दुनिया ने अंदर यहनों नाम रोशन थाए यहनों सामराज प्रस्ता भी थाए अने अपने सब गुजरातियों गवरव करिये इतनी अमनी प्रगति थाए यह भी अमने शुब कामना पाठू जूब बायों मैंनों गुजरात ने जिस प्रकार से आज विश्व के नक्षे पर अपनी जगा बनाई है आम तोर पर इतनी सरल्ता से होता नहीं जिग्रेश ने जिस एकममिस्ट मैगेजिन का जिक्र किया साथ में एक आद बार कभी उस मैगेजिन में हिंदुस्तान का उल्लेख होता जिक्र होता है लेकिन आपको जानकर करें अस्चरिय और आनन्द होगा कि पिछले एक वर्ष में तीन बार इकममिस्ट मैगेजिन ने गुजरात की विकास पर तीन स्टोरी की गुजरात की विकास की यांत्रा पर विस्तान सोर ने लिखा है और इन दिनों विशेस करके पिछले छे महिने में विश्व के जितने महनुफ़ां कुझे मिले हैं नॉर्मली एक राज्य को मुख्यमंत्री को मिलने के लिए अस्टेलिया के गवर्नर आये थे केंड़ा के केंडर सरकार के मंत्री और केंड़ा के एक राज्य के प्रीमियर आये थे इसी पिछले तीन-चार सब्तों में और उन सब ने एक बात का उल्यक अवश्य किया कि एकवर्नमिस में हमने आपके गुजरात की सब बाते जानी दो हमें लगा एक बार गुजरात हो आना चाहिए मित्र विश्व का अर्थ जाकत जो होता है वो भावनां से नहीं चलता है वो सच्चाई की धरातर पर चलता है अगर थो सच्चाई या नहीं है तो विश्व कभी भी आर्थिक तराजू पर आपको रखने का प्रयास तक नहीं करता है जिस समय गुजरात के इस कारे का दाईत्वर जनता जनार्दन ने मुझे दिया था 2001 में तब गुजरात की रेविन्यू डेफिसिट 6700 करोड रुपिया थे 6700 करोड रुपिया रेविन्यू डेफिसिट गाटे में राज्य कारोबार चलाता था भैंकर भुकम हुआ था उसके पहले अकाल था उसके पहले सुनामी का प्रॉप साइकलोन का की समझ से आई थी और एक के बाद एक अनेक आफ़तों से गुजरात गुजर रहा था दूसरी तरब माधुपुरा बैंक के कारण पुरा अर्बन कॉपरेटिब रहिंक का सेक्टर संकर के घेरे में था पुरी आर्थिक वबता चर्मर आ जाए वसे वो दिन थे अब कल पड़ा कर सकते हो ऐसे समय मेरे सर पे जिम्मेवारी आए ये इश्वर ने कुछ मदद की जनता जनारदन के आशिरवाद रहे 6700 करोड की डेफिसिट से विकास की आत्रा को पारम किया आज गुजरात रेवन्यू सर्पन स्टेट है एट नया पैसा टैक्स नहीं बढ़ाया है तालीस पर बजनी चाहिए दस साल में एट नया पैसा नया टैक्स गुजरात में नहीं डाबा देखिए उसके बावजुद भी करीब करीब 7000 करोड की डेफिसिट से आज प्रॉप बैलेंस के अंदर गुजरात की आर्थिक्स्तिति को ले गए हमारी याँ पावर सेक्टर पूरे देश में आपका किसी भी राजी का पावर सेक्टर देखेजिए इलेक्रिसिटी बॉर्ड लाखों करोड रुप्यों के घाटे में चल लए है कोई उसमें बाकी नहीं है गुजरात में भी जब मैंने कारेभार समाला इलेक्रिसिटी बॉर्ड में घाटा था पर यर 2500 क्रोड रुपी जाई हजार क्रोड रुप्यों के घाटे से हमारी इलेक्रिसिटी कंपनी चलती थी बिजली नहीं दे पाते थे मुझे आज है जब मनाया नया मुख्यमंत्री बना आगा तो लोग मुझे मिलने के लिए आते थे वो एक ही बात कहते थे दरेन भाई कम से कम शाम को खाना खाते समय तो बिजली मिले ऐसा करो वो दिन थे डीनर के लिए बिजली उपलब्द नहीं थी वो समय था पिछले दस साल में अब मैं भी राजनीति में हूँ मेरे मन मेरे कुछ करने की विछार होते हैं तो पहले मेरे आगे वाले थे उन्होंने धाई जार करोड ता तो घरडा किया था मुझे कुछ और करने का मन कर गया मैंने बजेट मेँ स्कूलों के विजली माप कर दी होस्टेल के बच्चों के लिए कुछ रियाइद दे दी किसानों को कुछ रियाइद दे दी 900 करोड रुपया और हमने खर्च कर दिया प्रती वर्ष 900 करोड याने घाटा हो गया 3400 करोड का यर्ली घाटा हो गया 3400 करोड का लेकिन भाईयो भेनो एक नया पैसे का टैरिक नहीं बढ़ाया एक नया पैसे का टैरिक नहीं बढ़ाया उसके बावजूद भी आज हंदुस्तान में अकेला गुजरात इलेक्रिसीजी बौर्ड ऐस ऐसी कंपनी है जो मुनाफ़ा करती है करीब 700-800 करोड रुप्या उस समय शाम को खाना खाते समय बिजरी नहीं मिलती थी आज 2400 घंटे हर गाउं में बिजरी उपलब रहा है मित्र हिंदुस्तान के और राज्यों में बिजरी जाती है वो खबर नहीं है वो कभी न्यूज नहीं बनती है उनके हां बिजरी अगर आती है तो खबर बन जाते है बस में ट्रेन में जाते हैं तो चर्चा करते हैं यार देखो हमारे गाउं में पिछले मंगल को आई थी तो कहता अच्छा तुमारी आई थी है हमारी याँ तो पिछले मंगल को भी नहीं है मित्र हिंदुस्तानात में अगर बिजली गई तो खबर बन जाती है कि मोधी तिनी बड़ी बाते करता है लेकिन फ़लाने गाओं में शाम को बाजवे फंद्रा मिनिट के लिए बिज़ित चली गई थी मोधी जवाब दे अच्छा हो मेत्रों ये कैसे हो सकता है और अगर गुजरात के हो सकता है तो देश में नहीं हो सकता यही सरकार यही मुलाजिम यही कानून यही कारोबाद उसके बाद भी स्थितियां बदली जा सकती है हिंदुस्तान के और राज्य भी अगर तै करें तो स्थिति बदली जा सकती है मित्रों गुजरात ने अपनी विकास यात्रा का आरब 1960 में किया 1960 से 2000 तक 40 साल में जितनी पंचवर्शी योजनाय आई उन सभी पंचवर्शी योजनाय में प्लां साइज का टोटल एमाउंट प्लां साइज का टोटल एमाउंट 51,000 करोड पर होता है 1962-2000 सबका मिलाकर प्लां साइज का वेल्य होता है 51,000 करोड 2001 में काईरभार हमने सभाला 2001 से 2011 तक 10 साल में 40 साल की प्लां साइज 51,000 करोड 10 साल की प्लां साइज 1,51,000 करोड अब ताली गुझने की बारी अब आ रही है ये जो पंचवर्सी वजना है 12 जिसका वर्स अभी शुरू हुआ इस पांच वर्स के लिए हमारी प्लां साइज का अनुमान है 2,51,000 करोड मित्रा ये दुनिया को तो सर्प्राइज ऐसे नहीं हो रहा है यो जना बत्र तरीके से फाइनांशल डिसिप्लिन के साथ हम विकास के और बल दे रहे हैं अभी दो दिन पुर्वा आपने भारत सरकार का बजेट देखा उस बजेट में एक बात की और आप अध्यां गया होगा टूर्टल जोंका बजेट है उसमें से 30% बजेट डेवलोप्मेंट के लिए हैं 70% बजेट तंखा बंखा देना गाड़ियों में पेट्रल लेट्र भरना उसके लिए हैं अपने ताम जाओं को जिन्दा रखने के लिए टूर्टल बजेट का 75% डेवलोप्मेंट के लिए सिर्फ 30% गुजरात में क्या है डेवलोप्मेंट का बजेट है 67% और दुनिया चलाने का बजेट है 33% आप कर्पना कर सकते हैं इस देश को कैसे चलाया जा सकता है हमारे हाँ अब आपके हाँ किसान आप भंत्या करता है आप जानते हैं भरिवाती माराट्टा किसान भी कपास की खेती करता है गुजराट का किसान भी कपास की खेती करता है आंद्र का किसान भी कपास की खेती करता है कौटन की खेती करता है आंद्र का किसान आप भंत्या कर रहा है माराट्टा का किसान आप भंत्या कर रहा है गुजराट का किसान आप भंत्या नहीं कर रहा है क्यों? में गुजरात में कॉटन का प्रोड़क्ट था 23 लेक्स बेंट 23 लाग गांट कॉटन का उत्पादन था आज इस बार कितना है इस वर्स कॉटन का उत्पादन है एक करोड तेरीस लाग गांट वही जमीन वही किसान वही केड़ वही कोटन दुनिया पदली जा सकती है दोस्ते दम चाहिए रहे लेकिन अब दिल्ली को परिशानी हो रही है कि गुजरात मैंसे हो कैसे सकता है गुजरात का किशान प्रजदी कैसे कर सकता है और इसलिए अभी एक दिन रात और रात क्या किया हुआ है कोटन के एक्षपोर्ट पर प्रतिवन लगा दिया कि गुजरात के अंदर किशान जब जब कौटन की खेटी करता है फसल खेट में होते है दुनिया के देशों के लोग के फेट portion में आहां करके देख पर उनके साथ सौधा करते हैं और फिर गुजरात का किशान अपना माल चीन के बाजार में पहुंचाता है और आज भी चीन बार्गेट मिल जाता है लेकिन अचानक भारत सरगार ने कॉटन एक्षपोर्ट पर पतीमिन लगा दिया आहां हरार हो है और कॉटन एक्षपोर्ट पर पतीमिन लगाने के कारण गुजरात के किस्वानों को करीब करीब 15,000 करोड रुप्या कर दो नुक्षान किया है अभी य यह किसकी भलाई की लिए किया जा रहा है कि कहीं लोगों को कुरूशी के समन्द में एक शम्द बोलने का अधिकार है जो किसान इतनी फसल पैदा कर रहा है जो देश की एकोनोमी को मदद कर रहा है फोरे इसके इंकर मांगे ला रहा है आप उसको एक प्रकार से राम तो राम और इसके लान दुनिया के बाजार में क्या हुआ है पिछले साल उन्होंने ऐसा ही किया फिर जना अंदोलन खड़ा हुआ तो फिर उन्होंने प्रतिमन हटाया और तब तक उनको करीब 6,000 करोड़ कर घाटा हो चुका था अभी फिर से किया फिर आंदोलन चलेगा पता नहीं वो क्या करेंगी लेकिन उसके कारण दुनिया के बाजार में क्या होता है आप लोग व्यापार जगत से जुड़े हुए लोग अगर आपकी पूरे में दुकान है और दुकान में कभी सोंवार को बंद रहती है कभी पूरे कर गया अगर अगर पता है इसे बना दी है दुनिया वैं दुनिया के खरीदा आपको पता नहीं है कि भई यह मान मिलेगा कि नहीं मिलेगा कितने दिन इंपोर्ट कर पाएंगे कितने दिलिंट्रdo कुरा नहीं कर भाएंगे एक कहीं एक्सपोरट पर प्रतिमनलाईप लगा नहीं देंगे पूरे विश्तव के बायर्स के अंदर हमारी credibility को zero कर दिया है जिल्दी की सल्तमत जीरो करके रखा है और उसके कारण हिंदुस्तान के export बार्केट को एक कंपा भारका नम्दीर नुक्षान के हैं लोगों आप कंपो ना कर सकते हैं इस प्रकार की नीतियां और जिसको तो तो देश की हलत क्या होगी इसका आप अंदाज कर सकते हैं अभी किसे ने मुझे एक SMS भेजा था उसमें लिखा था कि डॉक्टर मनमोन सिंग जी को औसकार का एवर्ड मिला इस तरह काम को मिलता है दारिया साब आप तो बुजूर है औसकार का एवर्ड मिला क्यों तो बोले प्रधान मंत्री की बेस्ट एक्टिंग के रिए अब प्रधान मंत्री कौन है पता नहीं चल रहा है देश कहां जायेगा पता नहीं चल रहा है पूरी सरकार पूरी सरकार एक आर्मी के चीफ की जन्मत तारिक के पीछे लगए बताओ पूरी सरकार बयात दे रही पूरी सरकार लगी थी अकर ऐसे उनका समय बरबाद हो रहा है पता नहीं भाईयों भेनों यह देश को कहां लेता है भाईयों बहनों कुज्राव विकास की उन उचाहियों को पार कर रहा है कि चाहे उद्योगी क्लिकास हो कुछिक छेत्र हो है अब हिंदुस्तान का अग्रिकल्चर ग्रोथ तीन परसंट से आगे बढ़ने का है कि मैं कुछिमंत्री के लिए बोलने नहीं आया हूं कि अब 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 किस-किस की लिए बोले भई और कितना बोले अब तो लगता है क्यों बोले अब समय आने पर जनता बोलेगी इंदुस्तान की सरकार लगातार लक्ष तै करती है कि अग्रिकल्चर ग्रोथ हम काल ग्रस्त राज्य माना जाता है कि दस साल में साथ साल जहां अकाल रहता है वाटर स्कैर सिर्टी रहती है गुजराद यहने रिगिस्तान कच्छ का रिगिस्तान इससे हम जाने जाता है और हालत कैसी है इधर रिगिस्तान उधर पाकिस्तान यह हमारी हालत और उसके बावजूद भी गुजरात का पूरे दस साल का एक्रिकल्चर ग्रोथ है इलेवन परसेंट जहां गंगा यमना के पानी है जहां कृष्ण गुदावरी के पानी है वहां तो कुछ करके दिखाओ पंजाब हर्याना ये किसी समय एक्रिकल्चर सेक्टर में लीड करते हैं आई वो जगा गुजरात बना दे है वह तुरिजम के सेक्टर में कहीं नहीं है गुजराती जाए बेश टुरिस्ट खाकरा थेपला सुपरी चलो दुनिया के किसी देश में जाओ मिलेगा खेंचो वेकेशन आया देगी चले गुजराती जाओ बेश टुरिस्ट बट गुजरात वस नेवर एड टुरिस्ट देस्टिनेशन आप दुनिया में कहीं पर भी जाएए आपको गुजराती मिलेगा है मिलेगा फाल्स्टार होटल होगी वो अपना डिपा खोल करके थेपले लिग होगा है मित्रव गुजरात पुरिस्ट डेस्टिनेशन नहीं था लेकिन पिछले दो साल के लगातार कोशिच का प्रणाव यह हुआ है कि आज गुजरात में का ग्रोथ 40 प्रसेंट है अधिताब बच्चन घर घर जाते हैं आप सोते हैं तो उठाते हैं कुछ दिन तो गुजरा गुजरात में और उसका नतीजा है जोते हैं आज गीर के शेर देखने के लिए सोमनाथ पौरबंदर मात्पा गांधी कछका रां कल तक जो कछका रां संकट के रूप में देखा जाता है आज कछका रां इंदुस्ताम का तोरण बना दिया है और अभी कछके रां को कैसा बनाया है वो आप दें तारग मैता क्या मुद्रा चस्मा पर देखा होगा आसी चटा है कि शारग मुद्र तीन चार एपिसोड दिखाया ऐसा मैंने बताया है कि रण के तरह सुंदर होता है कि इस बार करीब असी हजार लोग और रण फेस्टिवल में आए तैंक पे रहे और मेरी फूना बास्यों को प्रार्द्रा आए अगले डिसंबर में अभी से बुक करवा दीजिए मेरा दिन राद यहीं काम है गुजरात का मार्केटिंग करना इससे माया होता हुआ हुआ है और बाद में शिकायद मत करना मोधी जी बुकिंग नहीं मिला नहीं टैंटें मिला अधर मत करना लेकिन विकास नहीं हुचायों के छू रहा है अभी गुजरात आटो मोबाईल हब बनने जा रहा है मित्रब बहुत कम लोगों को पता होगा दुनिया की एक भी आटो मोबाईल वेहिकल ऐसा नहीं है दुनिया का मैं बहुत जिम्मेबारी के साथ बोल रहा हुआ हूँ एक भी ऐसा वेहिकल नहीं है जिसका कोई न कोई आटो पार्ट गुजरात में न बना को एकाद एकाद पार्ट हर गाड़ी में लगाए कोई भी दुनिया की कोई भी बड़े से बड़ी गाड़ी का नाम लेंगे एकाद एकाद ऑटो कमपोनेंट उसका मैंजिफेक्ट्रि गुजरात में बना है ये टलेंट हमार पास थी तो गुजरात ऑटो हब क्यों नहीं बन स पूना का नाम था तमिलाड़ो का नाम था अब वो जगा गुजरात ले रहा है चीजे बड़ली जा सकते हैं गुजरात पे सोलार एनर्जी में बहुत लीड किये इंदेरों पोरा हिंदुस्तान 120 मेगावर्ट सोलार एनर्जी में आगे बढ़ा है 120 अकेला गुजरा शाड़े 600 मेगावर्ट हिंदुस्तान नवजमानों का देश है पूरे विश्व में भारत युवा देश है युवा देश होने के नाते ये युवा शक्ती देश की काउं आ सकती है कि भारत सर्कान अभी कुछ जान का यह प्रगट की है फार्लेमेंट के एक समाल की जवाब है कि वह जान का यह मैंचे पिछले पास साल में हिंदुस्तान में इसका में दो में ठोजगार-दे लोजगार मिले दोanh फार हिndustan में उसमें 73% अकेले गुजरात में 27% में बुरा हिंद directly wyAKE भारत सरकार के रिए यह भारत सरकार श्रकार के राम में अब धिल दिपा हैं में मैं से प्रिवर्तन आएगा आप अंदाज कर सकते हैं यह पालनपूर से लेकर के जो पूरा इलाका है एक नया विक्रास का ख्ष्टेतर खुंडेवाता है प्रिवर्तन आप अधिया विक्रास की नया पूरा गुजराथ बंद रहा है वो दिन दूर नहीं होगा कि गुजराथ के समुद्री तरप पर एक पूरा नया अधुनी गुजराथ आप देखते होंगे उस दिशा में गुजराथ आपके बड़ा है विकास की नहीं नहीं उचाईयों को गुजराथ पार करता चला जा रहा है कोई छेत्र ऐसा नहीं है वित्र दो हजार एक में गुजराथ में ग्यारा युनिवर्सिटीज थी ग्यारा चानिज साल में ग्यारा युनिवर्सिटीज इस दस साल में 43 युनिवर्सिटीज गुजरात मैं एंजिनेरिंग स्टूरेंट के लिए सीटें थी 13 धाऊज़न और इसलिए गुजरात के बच्चों को डोनेशन पर सीट लेकर के बढ़ने के लिए जाना करता महाराश्चमन आते थे, काना तक आते थे तमिलनाडू चने जाते थे, और 15 लाग डोनेशन, 20 लाग डोनेशन और अर्पो खर्वर रूपिये के डोनेशन में जाते थे और माबाब को रात को नहीं नहीं आती थे, कि बेटा कहीं, क्या करतेगा महाँ गया है तो, आदब तो खराब नहीं हो जाएगी दोस्तों बुरे नहीं मिल जाएंगे जब तक पढ़ाई करके वापिस नहीं आता था माबाब को टेंशन रहता था मित्रों 13,000 सिटे थी एंजिनिरिंग, टेक्निकल एजुकेशन की आज वो स्थिती पहुंची है 90,000 आज गुजरात के बच्चों को 15,20,000 का डोनिशन दे करके गुजरात के बाहर एड़िशन के लिए जाना नहीं पता है कोई भी छेता हुपाले जीमेंटो हमने एक मुमेंट चनाई है गरीब महिडाओं के लिए मिशन मंगलं करके योजना चलने है विमेंट सेल्फ हेल्ट ग्रूप 12-15 बेहर एकटी आती है 10-10 रुपया 15-15 रुपया बचाती है गवर्मेंट उनको मदद करती है बैट से उनको पर्टरवजार दिलवाते हैं करीब डाई लांक ऐसे सक्खी मंडल काम कर रहे है और उनका मिशन मंगलं अंतर के जो काम चलना है इन गरीब महलाओं के हाथ में 1000 करोड रुपयों का कारोबार दिया है 1000 करोड रुपीज और 2014 तक मैं उस एमाउं को 5000 करोड तक पहुंचाने का काम का डेवलाओ आप विचार के लिए गाउं की गरीब महलाओं के हाथ में 5000 करोड रुपयों का कारोबार होगा कि अंदाज कर सकता है कि तरह बदलाव आएगा कि वित्रप कोई छेत्र ऐसा नहीं है कि छेत्र के विकास के लिए नहीं योजना नहीं आयां नहीं नहीं व्यवस्ताइं विशित्ना की हो और इस सबका हुमिलिटिव इफेक्ट गया है ये दस साल का जो इंपेक्ट हुआ है अभी कल मैं कहीं टीवी पे देख रहा है उत्तर पुदेश मैं सरकार बनी है वहां से एक नेता का वयाग चल रहाता है उन्होंने कहा कि हां को इस पार हमने ताइप किया है कि हम उत्तर पुदेश को गुजरात की तरह विक्सित करेंगे हिंदुस्तान में अगर किसी को समझाना है तो अर्थ सात्र पढ़ाने की जरूरत नहीं है योजनाय बताने की जरूरत नहीं हम दस की पताए को यह उसे इतना भोल दो हम गुजरात जैसा करेंगे तो लोगों को पता हुदा मतलब क्या करना है मितलो यह छोटी बाद नहीं है कि स्थिति ऐसे नहीं बजी है छे करोड गुजरात के पुरसाथ का प्रणाम है का आज विश्व में गुजरात माथा हुचा करके खड़ा हो गया है मितलो आज यहां एक कारकाम जो मेरी जानकारी में नहीं था वो हुआ और वो मुझे पुजरात रत्नक एवोट दिया गया है मैं इसका अधिकारी नहीं हूँ नहीं मैं इसका हगधार हूँ अगर मुझे से पहले पुछा होता तो मैं फाथ जोड़कर के विनन्ति करता है कैसा मत करो लेकर आपने किया है यह सम्मान छोटा नहीं है बहुत बड़ा सम्मान आपने दिया है मेरा कोई हग नहीं ननता है इस पर हग अगर है तो 6 करोड गुजरातियों का है और इसलिए आपका इस सम्मान 6 क्रोड गुजरातियों के चरणों में मैं सब执ी करता हूँ उनके चरणों में मैं आदर पुर सक्राइब करता हूँ और आपने मेरा जुजराति बंदु समाइच का अंता करन पुर्वग आभार व्यक्ता करता हूँ सादुफाद गटने करता हूँ और मैं पूरे के बंदों से प्राथना करता हूँ कि नितिन भाई की टीम ने जो सपनों संजोए है उस बेद्धन की कभी कमी मत रहने जाएगा आपके बाद जो भी है वो समाज का ही है कुछ हिस्सा समाज के लिए जरूर दीजिए और ये सब प्रमुख लोगन दिये हैं बैटे विए ही यहां बैटे विए लोग खुद दे रहे हैं आप भी देंगे और ओरों को भी देने के लिए खेंगे जो सपना है और पुरे हिंदुस्तान में शाय पुना पुना गुजरती समाज सबसे अवल नमबर पर काम करेगा ये मैं साथ देख रहा हूं कि दुमंग और उसा के साथ तो इस काम को सफल करने के लिए आप सब का पूरा सहयोग मिले कि मेरी और से भी गुजरान की और से मैं विशेश सुख से आप सब को प्राशना करता हूं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत सुखावणा है